कद्दू के बारे में आज बताएँगे आप गमला में कैसे लगा सकते हैं और ये गोल वाला कैसे लगा सकते हैं और लंबा वाला कैसे लगा सकते हैं, सारी चीज़ के बारे में तो बताएँगे। अगर बरसात का मौसम चल रहा है तो आपके यहाँ मेरी तरह कद्दू कैसे ग्रो कर सकते हैं, सौ परसेंट ग्रोइंग का चांस रहेगा और एक सौ परसेंट का गारंटी हम लेते हैं। आप इसे लगाने के लिए बहुत चीज़ की आवश्यकता नहीं होगी, मैं जो जो बताऊंगा वही चीज़ की आवश्यकता होगी जो कि आपके घर में अवेलेबल होगा। आप इसके लिए पहले हाइब्रिड बीज ले ले, कोई भी कंपनी का ले ले सकते हैं, माइको आ सकता है, बी एन आर आ सकता है, बहुत सारे ऐसे कंपनी है। आजकल तो शिवानी का भी लगाने का समय है, अगस्त तक लगेगा और उसके बाद ख़त्म हो जाएगा शिवानी लगाना। इसलिए पहले बीज ले ले, अच्छी कंपनी का चुनाव कर ले और एक टिश्यू पेपर का भी चुनाव अच्छी कंपनी का कर ले। टिश्यू पेपर तो ऐसे ही जहाँ जाइएगा वहाँ मिल जाता है। इसलिए बीज मेरे पास दो रंग का है, एक ऐसे देसी वाला है और एक हाइब्रिड वाला है। दोनों रंग का लगाने में बहुत आसान होता है। देसी वाला से भी आप प्लांट ग्रो करवा सकते हैं। और ये देखिए खराब बीज है।
ये जो छेद वाला है वो छेद इसलिए हो गया है, कोई कीड़ा खा गया है, क्योंकि देसी वाला बीज में ऐसे ही होता है, एक दो कीड़ा खा जाता है, इसलिए इसे भी बिस्टिन में मिला के लगाना है। और अगर साफ आपके पास है तो साफ में भी लगा सकते हैं। ऐसे तो आप टिश्यू पेपर ले लीजिए, टिश्यू पेपर गीला नहीं करें, पहले टिश्यू पेपर लेके उसमें बीज को अच्छी तरह से सजा दे। मेरी तरह मैंने जैसे सजाया हूँ, मैं तीन तीन बीज लूँगा, तीन ये इसका लूँगा या चार, और उसके बाद वो दो आपको हाइब्रिड वाला लूँगा। हाइब्रिड वाला वाइट वाइट है,
ये वाला ब्लैक ब्लैक है, लेकिन हाइब्रिड वाला जो है वो बहुत अच्छा है और ये वाला गोल वाला हो सकता है। और इसीलिए मैं दोनों दो रंग का ले रहा हूँ और दोनों को अच्छी तरह से सजा रहा हूँ। उसके बाद जैसे ही मेरा सज के हो जाएगा तो इसके ऊपर से उसे रख दूँगा और ऊपर से जैसे मैं रखा हूँ वैसे आप रख दीजिए। और उसके बाद ऊपर से जैसे ही वही इसे रख दीजिए और दबा दीजिए। और एक पन्नी ले आइए। पन्नी लाने के लिए पहले ऊपर से इधर कोना से उधर मैं वो जो जिसमें छेद है वो भी रख दिया हूँ। जो देखते हैं जर्मिनेशन होता है कि नहीं, अगर नहीं होगा तो ऐसे ये जन्माना बहुत आसान है। और इसे जर्मिनेशन के लिए पहले ऊपर से पानी दे दे, अच्छी तरह से दे दे, ये ऐसा ना हो जो पानी देने के चक्कर में आप नीचे गिरा लीजिएगा ज़्यादा पानी, इसलिए पानी अच्छी तरह से दे। और पानी जैसे ही दे, जहाँ से दे वहाँ पानी बहने का सुविधा हो और पानी अच्छी तरह से दे दे। और उसे पानी के पैकेट में जो पैकेट आप लाए हैं, पन्नी या कोई चीज़ का पन्नी होना चाहिए, आप इसे सूती कपड़ा में भी लपेट के भी जर्मिनेशन करवा सकते हैं। और जब मैं इसमें जैसे बांधा हूँ वैसे ही ये पन्नी के अंदर रख देना चाहिए। ऊपर से भी रख के पन्नी को बांध देंगे तो भी काम चल जाएगा। पन्नी अच्छा होना चाहिए। पहले सुखाने के लिए मैंने ऊपर रख दिया हूँ, ऐसे तो मैं इसके अंदर रख दूँगा पन्नी के अंदर। जैसे ही पन्नी के अंदर रखूँगा तो उसके बाद देखिएगा जो ये
जैसे ही तीन चार दिन होगा और अंदर तक ले जाऊँगा और जितना अंदर हो सके उतना अंदर जाएगा। और जब तीन चार दिन का होगा तो आपको ज़रूर मैं ये दिखाऊँगा। ये आप देखिएगा जो अंकुरन इतना अच्छा हो जाएगा, जो इतना अच्छा जो आप कह नहीं सकते हैं। और इसको अच्छी तरह से या टाइट कर देना होगा, कोई चीज़ से बांध दीजिए या इसे अच्छी तरह से कोई वैसा चीज़ ले आइए, रबड़ ले आइए जिससे ये बंधा के अच्छी तरह से रह जाए। रबड़ से तो आराम से बंधा जाएगा और जैसे ही बंधा जाएगा उसके बाद देखिएगा ये आराम से यह टाइट कर दीजिए और छोड़ दीजिए। जैसे ही छोड़ दीजिएगा तो उसके बाद बांध के छोड़ दीजिएगा तो यह टाइट हो जाएगा। और यह टाइट हो जाएगा तो अंदर ही अंदर इसके बीज जो रहेंगे, बीज जर्मिनेशन होने लगेगा और वो ख़राब नहीं होंगे। जैसे ही तीन या चार दिन होगा तो अंकुरन हो जाएगा, उसे लगा दीजिएगा ज़मीन में या जहाँ लगाना है। उसके बाद ऐसा चार या आठ पत्ती का हो जाए, चार पत्ती का हो जाए तो सभी को अलग अलग लगा देंगे जो भी चीज़ में आपको लगाना है या कहीं ज़मीन पे लगाना है। और ये आपको बीस से पच्चीस दिन का कल्चर है, जो कि बीस से पच्चीस दिन का जब होगा तो ऐसा दिखने लगेगा और ऐसा दिखने लगेगा तो बहुत अच्छा होगा। जैसे ही ये आप बीस से पच्चीस दिन का होगा तो ये आप इसे कोई डंडा के सहारे ऊपर चढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। सीमेंट का बोरी में अगर लगाना चाहते हैं तो सीमेंट के बोरी में मेरी तरह लगा सकते हैं, वो भी हो सकता है। और ऊपर ले जाना है तो जहाँ पे वहाँ ले जाइए। और सीमेंट की बोरी में ये होता है ज़्यादा मिट्टी भरना चाहिए ऊपर तक, उसके मुंह तक भर दीजिए और तब लगाइए तो देखिए मज़ा इसका कुछ और रहेगा और ये आसानी से लग जाएगा। और इसमें स्प्रे करना चाह रहे हैं तो स्प्रे भी कर सकते हैं, कोई भी दवा ले लीजिए मीराकुलान रोगर और उससे स्प्रे कर दीजिए। जैसे ही स्प्रे कर दीजिएगा मीराकुलान रोगर से तो इसका पत्ती जो है पुराना वाला उसमें फलना स्टार्ट हो जाएगा। ये जो है इतना बड़ा, ये हम मुझे ब्लैक मतलब गोल वाला बड़ा वाला है तो इसमें लगाना बहुत आसान है। इसका भी बीज इसी महीने लगता है। और एक आता है शिवानी करके जो बड़ा बड़ा कद्दू होता है, वो भी इसी महीने लोग लगाते हैं। इसीलिए कोई भी वैरायटी लगाना चाहते हैं तो वो अभी लगा लीजिए। और जैसे ही लगा लीजिएगा उसे धूप की आवश्यकता होती है, धूप लगते रहेगा। ठंड में आपको जब तीस चालीस रुपये कद्दू होगा तभी आपको ये फलना स्टार्ट कर देगा। ऐसे तो हाइब्रिड बीज है तो आप बराबर लगाते रहिए। और बार आपको
कोई मौसम आए या कोई ऐसा भी समय आ जाए तो उस समय लगा सकते हैं और वो अच्छी तरह से लगा दीजिए। थ्री जी कटिंग कर दीजिएगा तो बहुत अच्छा हो जाएगा। ऐसे थ्री जी कटिंग भी नहीं कीजिएगा, ऐसे भी लगा दीजिएगा तो वो भी बहुत अच्छा है और देखने में बहुत अच्छा लगेगा। और इसका प्लांट जितना बड़ा होगा, इसमें कितना वैरायटी आता है, जो छोटा छोटा फल होता है वो वाला वैरायटी देख लीजिएगा, वो कुछ वैरायटी आते हैं जो बड़े बड़े फल होते हैं वो सब आप मिला लीजिएगा, उसके बाद आप लगा दीजिए ये सब का बीज। और जैसे मैं बताया था वो ऐसे जर्मिनेशन करवा दीजिए, आपका सौ परसेंट अंकुरण होगा और सौ परसेंट फल फूल देगा।
और ये आपको कोई भी प्लांट पचपनवा दिन फल फूल देना स्टार्ट हाइब्रिड का दे कर देता है। वो इसलिए करता है क्योंकि हाइब्रिड बीज वैसे ही होता है और जो भी तीन महीने के अंदर इतना ज़्यादा ब्लूम कर जाएगा जो आप खा नहीं सकते हैं, इतना ज़्यादा हो जाता है। इसलिए आप कोई भी गमला में लगाइए तो दो तीन ही प्लांट लगाइए। आप कंटेनर वाला गमला चूज़ कीजिए, उसी में लगाइए और इसका प्लांट ज़रूर सर्वाइव करवाइए। उसमें वर्मी कंपोस्ट दीजिए। अगर ज़मीन पे लगा रहे हैं तो एक के जी वर्मी कंपोस्ट दीजिए और महीने में आप एन पी के उन्नीस उन्नीस दे सकते हैं, आप दो दो चम्मच। और इसमें लगा रहे हैं तो हाफ़ चम्मच या एक दो चम्मच दे सकते हैं। बराबर आप सप्ताह में या दो सप्ताह पे देते रहिए, दो सप्ताह बहुत हो जाता है। और ऐसे ही लगा दीजिए क्या कि ज़मीन में इसको पोषक तत्व सब चीज़ मिलता रहता है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। और मिराकुलान रोगर इसका स्प्रे करते रहिए और इसे बढ़ाते रहिए। और मिराकुलान रोगर के अलावा बहुत सारा अब दवा आने लगा है, वो कंपनी का दवा यूज़ कीजिए जिससे कीड़ा मकोड़ा ना लगे। अगर इसे नीम ऑयल का स्प्रे भी कीजिएगा तो बहुत अच्छा है। ऑर्गेनिक रखना चाहते हैं तो नीम ऑयल का स्प्रे कीजिए, वर्मी कंपोस्ट डालिए, यही सब हो सकता है और इसके लिए और खूब अच्छा आपका प्लांट ग्रो करेगा। धन्यवाद इतना देर अगर वीडियो मेरे देखे हैं तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। मैं ऐसा ही वीडियो बार बार लाता रहता हूँ। ऐसे ये लगाना भी बहुत आसान है। ये और घिवड़ा या और भी नेनुआ होता है और भी कद्दू होता है, जंगली कद्दू, सारा चीज़ लगाना बहुत आसान है। आप कहीं भी किसी भी नर्सरी से बीज इसका ले आइए और लगा लीजिए, आराम से आपका सर्वाइव कर लेगा। और इसका प्लांट जितना बड़ा बनाना चाहते हैं उतना बड़ा बना सकते हैं। धन्यवाद इतना देर वीडियो देखने।